Hello everyone, welcome to my channel cook with Reshu. Friends, अगर आप लोग भी दिवाली की सफाई में बिज़ी हैं और आपको भी टाइम नहीं मिल रहा है दिवाली के लिए मिठाइयाँ बनाने का, तो आप लोगों को बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ instent sweet recipe. जी हाँ, bina gas jalaye, मतलब बिना फायर के ही बस कुछ मिनटों में किचन में रखी हुई चीज़ों से हम बनाएंगे ये sweet recipe. तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आप सभी से मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, और जिसने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूं उनका नोटिफिकेशन आपको तभी मिल जाए। Thank you. मिठाई बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है वन कप रेसिकेटेड coconut, यानी नारियल का बरुदा। आप गोले के ब्लैक पार्ट को हटाकर अंदर के वाइट पार्ट को कद्दूकस करके भी यूज़ कर सकते हैं। हाफ कप लिया है मैंने मिल्क पाउडर। अगर आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है तो इसके रिप्लेसमेंट में आप दो चीज़ें और यूज़ कर सकते हैं, जिनके बारे में आपको मैं वीडियो में आगे बताऊंगी। वन कप लिया है शुगर, चीनी। हाफ कप लिया है मिल्क। आप मिल्क के रिप्लेसमेंट में पानी का यूज़ भी कर सकते हैं। बस ध्यान रखें कि आप जो भी यूज़ कर रहे हैं वो नॉर्मल यानी रूम टेम्परेचर पर हो, ज़्यादा ठंडा या फिर ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। इस मिठाई को हम स्टफ़ करके बनाएंगे, तो स्टफिंग के लिए मैंने यहाँ पर कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, जिसमें मखाना और बादाम है। यहाँ पर मैंने कुछ पिस्ता को काट कर खाने वाले ग्रीन कलर में डीप करके रखा हुआ है। इसका यूज़ हम गार्निशिंग के लिए करेंगे। आपने देखा होगा जो हम मिठाइयाँ बाहर से ख़रीद कर लाते हैं उनके ऊपर जो पिस्ता लगा होता है वो कितना ब्राइट ग्रीन होता है। उसका रीज़न यही होता है कि जो हलवाई होते हैं वो अपनी मिठाई के लिए पिस्ता को इसी तरह से ग्रीन कलर में डिप करके यूज़ करते हैं। अब हम लेंगे एक मिक्सी का जार और उसमें हम डालेंगे ये रेसिकेटेड coconut, क्योंकि ये उतना बारीक नहीं है जितना हमें चाहिए। साथ में हम ऐड करेंगे शुगर, और फ्लेवर के लिए मैंने यहाँ पर लिया है चार छोटी इलायची। अगर आपको इलायची फ्लेवर पसंद है तो ऐड कीजिए, वरना स्किप कर दीजिए। ये देखिए, मैंने इसका बिल्कुल फाइन पाउडर बना लिया है और हमें ये बिल्कुल इसी तरह से फाइन पाउडर की फॉर्म में चाहिए, क्योंकि अगर ये थोड़ा मोटा रहेगा तो वो अच्छा नहीं लगेगा। अगर चीनी के क्रिस्टल्स आएंगे तो वो खाते वक्त अच्छे नहीं लगेंगे। अब हम यहाँ पर मिल्क लेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करते हुए एक से दो चम्मच मिल्क डालेंगे और इसको अच्छे से मैश कर लेंगे।
अब हम इसमें ऐड करेंगे milk powder. उसके बाद मैं यहाँ पर इसमें डाल रही हूँ वन पिंच फूड कलर। अगर आपको फूड कलर नहीं पसंद है तो आप अवॉइड कर सकते हैं, या फिर आप अपनी पसंद से कोई भी फूड कलर इसमें यूज़ कर सकते हैं। वन पिंच से आपको ज़्यादा नहीं डालना है, इस बात का ध्यान रखें। अब फिर से हम यहाँ पर एक से दो चम्मच मिल्क ऐड करेंगे और अच्छे से इसको एक सॉफ्ट डो की फॉर्म में ले आएंगे। ये देखिए कितना कम टाइम है और कितना ईजिली मैंने इसको रेडी कर लिया है। और इसको रेडी करने के लिए जितना हमने दूध यहाँ पर लिया था उसमें से सिर्फ पाँच या छः चम्मच दूध हमें लगा है, बाकी दूध हमारा बच गया है। अब हम फिर से वही मिक्सी का जार लेंगे और इसमें ड्राई फ्रूट्स को डालकर इनको कोर्सली ग्राइंड कर लेंगे। बिल्कुल फाइन पाउडर नहीं करना है क्योंकि हमें इसकी स्टफिंग करनी है, तो इसमें थोड़ा दरदरा ही अच्छा लगेगा। अब हम इसको एक बाउल में निकाल लेंगे। बाउल से हम इसको एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर रहे हैं क्योंकि मुझे इसमें थोड़ा कलर ऐड करना है जिससे हमारी स्टफिंग और अच्छी दिखेगी। मैंने इसको प्लेट में डाल लिया है। अब मैं इसमें ग्रीन कलर सिर्फ वन पिंच ऐड कर रही हूँ। इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक से दो चम्मच मिल्क और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक चम्मच दूध और ऐड कर लिया है और देखिए अच्छे से मैंने इस तरीके से इसको तैयार कर लिया है। अब हम इसकी छोटी-छोटी बॉल्स बना लेंगे। ये देखिए इसी तरह से मैंने इसकी छः से सात बॉल्स बनाकर तैयार कर ली हैं। अब हथेली से हम इनको इस तरह से थोड़ा फ्लैट कर लेंगे ताकि स्टफिंग करने में थोड़ी आसानी रहे। ये देखिए अब जो हमारा जो हमने डो बनाकर तैयार किया था उसको भी हम इस तरीके से तोड़ लेंगे। ये देखिए मैंने इसके भी इतने ही पार्ट्स किए हैं जितने कि हमने स्टफिंग के किए थे। अब हम हथेली से इसको ऐसे उंगलियों से बीच से इसमें स्पेस कर लेंगे और जो हमारी स्टफिंग है उसको हम इसके बीच में रखकर चारों तरफ से फिर से कवर कर देंगे और हथेली से कोई भी हम शेप इसमें दे सकते हैं। मैंने इसको इस तरह से तैयार कर लिया है। ये देखिए कितना अच्छी हमारे मिठाई बनकर तैयार हुई है। इसी तरह से हम बाकियों को भी रेडी कर लेते हैं। और अब अगर आपको इसमें किनारों पर कोई क्रैकर्स दिख रहे हैं तो आप इस तरीके से उसको सही कर लें।
अब हम इस पर लगाएंगे चांदी का वर्क जो हलवाई लोग लगाते हैं, लेकिन ध्यान रखें आप इसको हाथ से ना लगाएं वरना ये आपके हाथ पर चिपक जाएगा। आप इसको पेपर के ऊपर ही रखकर इसी तरह से लगाएं। मैं सिर्फ आपको यहाँ पर लगाना बता रही हूँ, मैं पूरी मिठाइयों पर इसको नहीं लगा रही हूँ। गार्निशिंग हम एक दो नहीं बल्कि तीन तरीके से मैं आपको बताऊंगी। ये पहला तरीका है और दूसरा तरीका भी हम देख लेते हैं। ये देखिए, दूसरे तरीके में हम इस तरह से जो हमारा चांदी का वर्क है जो टूट जाता है उसको हम इस तरीके से सभी पर लगा देंगे। और इसके बाद हम इस पर डालेंगे रोज़ के जो सूखा हुआ रोज़ होता है उसके पेडल्स, या फिर आप जो फ्रेश फ्लावर होता है ना उसके उसके जो पेडल्स होते हैं उनको बारीक चॉप करके भी इसके ऊपर लगा सकते हैं। ये देखिए, ये दूसरा तरीका भी बहुत अच्छा है। और इसके बाद जो हमने पिस्ता को ग्रीन कलर में डिप करके रखा था ना, वो भी इसके ऊपर लगा देंगे, जिससे हमारी मिठाई और भी सुंदर दिखेगी। अगर आपने सभी मिठाइयों पर ये चांदी का वर्क लगा दिया है तो आप इसके ऊपर ना कलर की ऐसे डॉट्स, कलर के पानी की ऐसे डॉट्स लगा सकते हैं या फिर लाइन बना सकते हैं। और अगर आपके पास केसर है तो आप केसर में भीगे हुए धागे भी इसके ऊपर रख सकते हैं, उनसे भी ये बहुत सुंदर लगेगी। तो फ्रेंड्स, तैयार है हमारी मिठाई, जिसको हमने बहुत कम चीज़ों से और बहुत कम टाइम में बिना फायर ऑन किए ही तैयार कर लिया है। आप इस तरह से इसको एक बार ज़रूर से ट्राई करें। I hope आपको ये बहुत पसंद आएगी और ये बहुत ही सुंदर दिखती है और खाने में भी उतना ही अच्छा इसका टेस्ट है। तो प्लीज़ आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो फ्रेंड्स, आप इसको दिवाली पर या फिर किसी भी फेस्टिवल पर बना सकते हैं। आप इसको प्रसाद में बना सकते हैं, क्योंकि बाहर से जो हम मिठाइयाँ खरीदते हैं उनमें इतनी एक्यूरेस नहीं होता है जितना हम घर पर खुद से बनाते हैं। और जो दो चीज़ें मैंने मिल्क पाउडर के रिप्लेसमेंट में बताई थी वो होती हैं, एक तो भुने हुए चने और दूसरा होता है सत्तू। इन तीनों में से आपके पास जो भी इजीली अवेलेबल हो आप उसी को यूज़ करके इस मिठाई को बना सकते हैं और इन्जॉय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक वीडियो को फुल वॉच कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.